नमस्कार, very warm welcome to all of you on this educative platform. This is your friend and mentor Anshul Garg. आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज हम एक हमारा नया टॉपिक, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसका नाम है प्रोनाउन। चलिए दोस्तों, अगर हम प्रोनाउन की बात करें तो प्रोनाउन की डेफिनेशन है it is a it is a replacing word used to replace a noun to avoid its repetition and make a sentence short and beautiful. दोस्तों जो प्रोनाउन है, प्रोनाउन का मतलब है सर्वनाम। हमने बचपन से पढ़ा है सर्वनाम, जो संज्ञा के स्थान पर हम प्रयोग करते हैं। तो प्रोनाउन का मतलब है जिनका काम होता है नाउन को रिप्लेस करना। क्यों रिप्लेस करेगा? टू अवॉइड इट्स रिपीटेशन, ताकि नाउन जो बार बार रिपीट कर रहे हैं उसको खत्म कर दें और वाक्य छोटा भी बने और सुंदर भी बने। जैसे अगर मान लो मैं कहूं look at Atul, Atul is dancing, Muskan and Manju have come to see Atul, Muskan and Manju are glad to see Atul. अभी अतुल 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 ना सुंदर नहीं लग रहा, बार बार मैं अतुल अतुल वर्ड यूज कर रहा हूं तो एक तो वाक्य बड़ा हो रहा है और सुंदर नहीं लग रहा। इस वाक्य को छोटा और सुंदर बनाने के लिए हम क्या यूज करेंगे? नाउन की जगह पे प्रोनाउन का यूज करेंगे। यानी प्रोनाउन का मतलब भी क्या होता है? प्रो प्लस में नाउन। प्रो का मतलब है इंस्टीड ऑफ नाउन, यानी नाउन की जगह पर। ठीक है, जैसे देखो अगर मैं इसी एग्जांपल को, अगर मैं इस, ये अपनी डेफिनेशन हो गई, अगर मैं इसी एग्जांपल को करूं तो मैंने क्या किया दोस्तों, एक बार यहां पे नाउन लिखा, एक बार नाउन लिखा, उसके बाद में मैंने जहां जहां अतुल आना है ना वहां वहां मैंने क्या किया, ही या हिम का यूज कर दिया। इसी प्रकार दोस्तों मैंने एक बार ये जो नाउन लिखी है ना, अब इसकी जगह बार बार क्या यूज कर रहा हूं मैं, दे। अब वाक्य सुंदर लग रहा है और छोटा हो गया। बात समझ में आ गई? तो प्रोनाउन का काम क्या होता है, जो हम सेंटेंस में नाउन को यूज कर रहे हैं वो बार बार रिपीट ना हो और वाक्य को छोटा और सुंदर बना दे, इसलिए हम नाउन की जगह क्या लिख देते हैं, प्रोनाउन लिख देते हैं। ठीक है जी दोस्तों, और एग्जाम्पल देखते हैं आइए। The book is useful so Ravi wants to buy it. It क्या है? प्रोनाउन है, क्योंकि किसकी बात कर रहा है? बुक की बात कर रहा है। Sujata was enjoying herself at the party. Herself क्या है? प्रोनाउन है। The boys will be awarded for their bravery. Their क्या है? प्रोनाउन है। ठीक है जी दोस्तों, अगर हम काइंड्स ऑफ प्रोनाउन की बात करें या फिर टाइप्स ऑफ प्रोनाउन की बात करें कि प्रोनाउन कितने प्रकार का होता है, तो दोस्तों बुक्स में तो कहीं आठ लिख रखा है, कहीं कुछ लिख रखा है, लेकिन टोटल जो होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं? दस प्रकार के होते हैं। टोटल जो प्रोनाउन होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं? दस प्रकार के प्रोनाउन होते हैं। इसको याद रखने का तरीका क्या है? प्राइड वर्ड याद रख लो। क्या याद रख लो? Pride. One three triple two, one three triple two. अब इस वन थ्री ट्रिपल टू का मतलब क्या है? पी वाला एक बार यानी पर्सनल प्रोनाउन, आर वाला तीन बार reflexive pronoun, relative pronoun, reciprocal pronoun, I वाला दो बार interrogative pronoun, indefinite pronoun, D वाला दो बार demonstrative pronoun, distributive pronoun, E वाला दो बार इंफेटिक प्रोनाउन, एक्सक्लेमेटरी प्रोनाउन। दोस्तों कई की बार है ना, अगर काइंड ऑफ प्रोनाउन पूछे तो हम आठ भी बोल सकते हैं अगर दस ऑप्शन में ना हो, क्योंकि ये दो एक्स्ट्रा है। बात समझ में आ गई? अगर ऑप्शन में दस ना आए तो आप आठ भी कर सकते हो, क्योंकि ये दो एक्स्ट्रा है, इंफेटिक और एक्सक्लेमेटरी, क्योंकि ये इन्हीं में से ही बने हैं। बात समझ में आ गई आपको? तो अब इनको एक एक करके डिटेल में पढ़ते हैं। सबसे पहले क्या है दोस्तों? Personal pronoun. पर्सनल प्रोनाउन की डेफिनेशन की अगर हम बात करें, these are used to refer to a specific people, thing और ऑब्जेक्ट। जो किसी विशेष व्यक्ति वस्तु की बात करेगा वो क्या होगा? पर्सनल प्रोनाउन होगा। इससे हमें क्या पता चलता है? They include singular and plural form and can indicate the gender and case. ये हमें एक तो ये बताता है कि कोई चीज सिंगुलर है या प्लूरल है, ये हमें उनका जेंडर भी बताता है, मेल है या फीमेल है या कॉमन जेंडर है, और ये हमें केस भी बताता है। केस मतलब कारक, करता है, कर्म है, कि सब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट है, पोजेसिव है। बात समझ में आ गई दोस्तों आपको? यानी पर्सनल प्रोनाउन नाउन के क्या क्या बताएगा? सब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट है, यानी कर्ता है, कर्म है, पोजेसिव कैसा कारक बताएगा, उनका जेंडर बताएगा, सिंगुलर है, प्लूरल है, ये सब बता देगा। ठीक है। Words use to refer to the first person, second person, third person. आप बोलते हैं ना ऐसे, first person pronoun, second person pronoun, third person pronoun, ये क्या होते हैं दोस्तों? हमारे पर्सनल प्रोनाउन होते हैं। क्या होते हैं? हमारे पर्सनल प्रोनाउन होते हैं। अगर मैं प्रोनाउन की बात करूं तो कारक के आधार पर, कारक यानी केस के आधार पर ये तीन होते हैं, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन। कौन से कौन से होते हैं दोस्तों? तीन होते हैं। ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरे प्रोनाउन का बेस है ये। First person pronoun, second person pronoun, third person pronoun. ठीक है। अब देखो दोस्तों, इनमें अलग अलग केस होते हैं। एक होता है नॉमिनेटिव केस। नॉमिनेटिव केस का मतलब जनरली किसकी जगह काम करता है ये? ये कर्ता का काम करेगा। ये क्या काम करेगा? कर्ता। इसको सब्जेक्टिव केस बोलते हैं, इसको नॉमिनेटिव केस भी बोलते हैं। ऑब्जेक्टिव वाला क्या काम करेगा?
कर्म का काम करेगा। अगला है पोजेसिव एडजेक्टिव या पोजेसिव डिटर्मिनर, यानी ये पोजेशन दिखाएगा कि ये चीज किसकी है, मेरी है, तुम्हारी है, उसकी है। अगला है पोजेसिव प्रोनाउन या फिर एब्सोल्यूट पोजेसिव, या तो बोल लो एब्सोल्यूट पोजेसिव या बोल दो पोजेसिव प्रोनाउन। एक एक करके डिटेल में पढ़ते हैं, आइए जी। दोस्तों जो फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन है उसमें क्या आता है? आई। उसमें क्या आता है? आई। अगर फर्स्ट पर्सन के सिंगुलर की बात करें तो आई है, और फर्स्ट पर्सन के प्लूरल की बात करें तो वी है, ठीक है। अगर सेकंड पर्सन की बात करें तो क्या होता है दोस्तों? सिंगुलर के लिए भी यू आता है और प्लूरल के लिए भी यू आता है। अगर थर्ड पर्सन की बात करें, ही, शी, इट, दे या किसी भी व्यक्ति का नाम। दोस्तों जो ही, शी और इट है ये क्या होते हैं? सिंगुलर। और दे का यूज हम किस लिए करते हैं? प्लूरल के लिए। बोलो जी कोई डाउट है क्या? बात समझ में आ गई? फर्स्ट पर्सन में क्या आता है? आई और वी। सेकंड पर्सन में यू, थर्ड पर्सन में ही, इट, दे, नाम। ठीक है जी। सब्जेक्टिव केस यही होता है, यानी ओरिजिनल रूप को ही क्या बोलते हैं? Subjective case. अगला है ऑब्जेक्टिव केस। ऑब्जेक्टिव मतलब इसका कर्म बनाना है। आई का मी, वी का अस, यू का यू, ही का हिम, शी का हर, इट का इट, दे का देम। बात समझ में आ गई आपको? अगर मैं बात करूं इसका पोजेसिव बनाने की, आई का माई यानी मेरा, वी का आर, यू का योर, ही का हिज, शी का हर, इट का इट्स, दे का देयर। गौर फरमाना, इट्स बिना अपोस्ट्रोफी के है। बात समझ में आ गई? बिना अपोस्ट्रोफी के आएगा आई टी एस। अगर दोस्तों अब ये एब्सोल्यूट पोजेसिव क्या होता है या फिर पोजेसिव प्रोनाउन क्या होता है? अगर मैं बोलूं माई, मेरा, क्या अधूरी बात है ना, यानी इसके आगे मेरे को कोई ना कोई नाउन तो लगाना पड़ेगा। मेरा घर हो सकता है, मेरी कार हो सकती है। जब तक मैं ये नाउन नहीं लगाऊंगा तब तक ये माई क्या रहेगा? अधूरा रहेगा। ऐसे ही जब तक मैं आवर में नाउन नहीं लगाऊंगा ये क्या रहेगा? अधूरा रहेगा। अगर मैं माई में नाउन जोड़ दूं तो ये क्या बन गया? माइन बन गया। अब माइन के आगे नाउन लिखने की जरूरत नहीं है। माइन का मतलब यह माई प्लस में नाउन, यानी माइन में नाउन छुपा हुआ है। बात समझ में आई आपको? इसी प्रकार अगर मैं आर में नाउन जोड़ता हूं तो ये क्या बनता है दोस्तों? आर्स। आर्स में नाउन ऑलरेडी छुपा हुआ है। योर का योर्स, हिज का हिज। अब हिज में एस में जोड़ देना, हिज का हिज, हर का हर्स, इट्स का इट्स, देयर का देयर्स। बोलो जी दोस्तों, कोई भी डाउट है क्या? बात समझ में आ गई आपको अच्छे से? अब एक एक करके इसको डिटेल में पढ़ते हैं, <coughs> इनको, इनके क्वेश्चंस पढ़ेंगे। उससे पहले देखते हैं अगला प्रोनाउन हमारा।
नेक्स्ट प्रोनाउन कौन सा है दोस्तों? डेमोन्स्ट्रेटिव। डेमोन्स्ट्रेटिव का मतलब है किसी चीज की तरफ पॉइंट करना कि इसकी बात कर रहा हूं। डेमोन्स्ट्रेट करने का मतलब है इसकी बात कर रहा हूं। जैसे आपका कोई मॉडल होता है उसको डेमोन्स्ट्रेट नहीं करते कि यहाँ पे ये, यहाँ पे ये, यहाँ पे ये, यहाँ पे ये है। तो these are use to point to specific things. ये किसी स्पेसिफिक थिंग की तरफ और किसी स्पेसिफिक बंदे की तरफ क्या करते हैं, पॉइंट करते हैं कि मैं बात किसकी कर रहा हूं। इसमें क्या क्या आते हैं दोस्तों? This, that, these, those, such. आपको प्रोनाउन में बहुत सारी बातें ऐसे मिलेगी जो मैं सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में पढ़ा चुका हूं। लगभग जो प्रोनाउन के क्वेश्चन है ना वो मैं आपको सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में करवा चुका हूं और फिर से रिपीट होंगी वो सारी चीजें। जैसे दिस इज माई हाउस, अभी दिस किसकी तरफ इशारा कर रहा है? हाउस की तरफ। बात समझ में आ गई? Can I see that book, can I see that book. अब ये दैट किसकी तरफ बात कर रहा है? उस किताब की बात कर रहा है, है ना, एक पर्टिकुलर किताब की बात कर रहा है। Such is her nature, such is her nature. अब ये सच किसकी बात कर रहा है? उसके नेचर की बात कर रहा है। बोलो जी दोस्तों, बात समझ में आ गई आपको? तो डेमोन्स्ट्रेटिव में कौन से कौन से होते हैं? This, that, these, those, such. कई कई बार दोस्तों हमें लगता है कि इट और दे का इस्तेमाल भी डेमोन्स्ट्रेटिव में करते हैं, पर ऐसा नहीं है। इट और दे का इस्तेमाल नहीं करते। इट और दे तो क्या है? पर्सनल प्रोनाउन है, अभी देखा आपने। आ जाओ जी, अगला प्रोनाउन कौन सा है दोस्तों? डिस्ट्रीब्यूटिव। अगला कौन सा है? डिस्ट्रीब्यूटिव। डिस्ट्रीब्यूटिव का मतलब क्या है? डिस्ट्रीब्यूटिव में these are used to refer to more than one. पहली बात तो दो के लिए नहीं, मतलब एक से ज्यादा के लिए आएगा। These are used to refer to more than one noun separately rather than as a whole और ग्रुप। यानी जब मान लो किसी ग्रुप में पांच बच्चे हैं और मेरे को सभी की बात नहीं करनी, मेरे को हर एक अलग-अलग की बात करनी है। डिस्ट्रीब्यूट का मतलब क्या है? हर एक को बांट दिया। यानी जब ये हर एक विशेष बंदे की बात करेगा, पूरे ग्रुप की बात ना कर कर, तो वहां हम किसका यूज करेंगे दोस्तों? डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन का यूज करेंगे। इसमें क्या क्या आता है? ईच, यानी हर एक, प्रत्येक, ईदर, नीदर। बात समझ में आ गई आपको? यानी जब ग्रुप में बात ना करके उनको अलग-अलग लेवल पे बात करेगा तो हम क्या यूज करते हैं दोस्तों वहां पे? डिस्ट्रीब्यूटिव। डिस्ट्रीब्यूटिव में कौन सा कौन सा आता है? ईच। क्या एवरी आया क्या? नहीं। क्यों नहीं आया? क्योंकि एवरी प्रोनाउन होता ही नहीं। अच्छा, प्रोनाउन में बहुत सारी बातें ऐसी आएगी जो आप एडजेक्टिव में पढ़ चुके हो। जब इसको पढ़ाऊंगा ना तो आप कहोगे लगभग दस पॉइंट ऐसे मिलेंगे जो आप वहां पे पढ़ चुके हो, लेकिन वो दोबारा क्यों करवा रहा हूं? ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, दोबारा रिवाइज हो जाए। ये सेम बात मैंने वहां पढ़वाई है आपको कि एवरी कभी भी प्रोनाउन नहीं होता। एवरी क्या होता है? एडजेक्टिव होता है।
क्योंकि हम जनरली क्या करते हैं, इधर नीदर आ गया, ईच एवरी आ गया, तो एवरी प्रोनाउन मत मानना, ईच है सिर्फ प्रोनाउन, एवरी एडजेक्टिव होता है। अगर एवरी प्रोनाउन नहीं है और कहीं हमें उसका यूज करना है तो आप क्या यूज कर सकते हो दोस्तों, एवरीवन। एवरीवन को आप यूज कर सकते हो प्रोनाउन के रूप में, लेकिन ध्यान देने वाली बात क्या है, एवरी और वन अलग अलग आने चाहिए, ये नहीं कि इकट्ठा लिख दोगे। मतलब इस बात पे कभी आपने गौर नहीं फरमाई, अपने को लगता है इकट्ठा लिख दो अलग लिख दो, क्या फर्क पड़ता है, दोनों में फर्क है। तभी यहाँ पे मैं लिख रखी है बात कि एवरी वन प्रोनाउन तभी बनेगा जब आप एवरी और वन को अलग अलग लिखोगे। बात समझ में आ गई? आइए जी इनके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। ईच क्या होता है, इधर क्या होता है, नीदर क्या होता है। वैसे आप सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में पढ़ चुके हैं ये बातें। ईच का मतलब क्या होता है दोस्तों, ये बात सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में भी पढ़ा चुका हूं और एडजेक्टिव में भी पढ़ा चुका हूं। ईच का मतलब प्रत्येक। ईच का इस्तेमाल कब करते हैं, जब चीजें या तो दो हो या दो से ज्यादा होती है। ईच कैसा प्रोनाउन है, सिंगुलर प्रोनाउन है। इसका मतलब ईच के साथ कैसी वर्ब आएगी, सिंगुलर वर्ब आएगी। बात समझ में आ गई? एग्जाम्पल देखिए दोस्तों फटाफट। He has two sons and each wants. क्या यहाँ पे दो की बात हो रही है दोस्तों, और ईच के बाद में सिंगुलर वर्ब आई है? हाँ जी। Each of the books is worth reading, यानी हर एक किताब की बात हो रही है। I know each of them, we each have, we each have our own problems. We each का मतलब क्या है? वी ईच का मतलब क्या है? मतलब हम लोग है ना, हमारी हर एक की बात हो रही है यहाँ पे। अगर मैं ऐसे बोलता हूं वी हैव, तो मतलब हमारे पूरे ग्रुप की बात हो रही है। अगर मैं बोल रहा हूं वी ईच हैव, मतलब मेरी समस्या अलग है, उसकी समस्या अलग है। और ये हैव किसके लिए आया है दोस्तों? ये वी के लिए आया है। I would like to have one glass each, मतलब कोल्ड ड्रिंक है, मान लो किसी शादी में गए, वहां पे पांच प्रकार की कोल्ड ड्रिंक है, तो अगर आप ये बोल रहे हो ना I would like to have one glass each, मतलब हर एक वैरायटी का एक एक ग्लास मेरे को चाहिए। बात समझ में आ गई? नेक्स्ट है दोस्तों इधर। इधर का मतलब क्या होता है? दो में से कोई एक की बात करेगा। क्या ये दो के लिए यूज होता है क्या? कभी नहीं। ये दो से ज्यादा के लिए कभी यूज, क्योंकि मैंने पहले ही बताया आपको इधर और नीदर का इस्तेमाल केवल और केवल दो चीजों के लिए करते हैं। इसलिए इधर का मतलब क्या है? दो में से कोई एक। इधर का इस्तेमाल दो से ज्यादा के लिए नहीं कर सकते। इधर कैसा प्रोनाउन है? सिंगुलर प्रोनाउन है, इसलिए इधर के साथ कौन सी वर्ब आती है? सिंगुलर वर्ब आती है। बात समझ में आ गई क्या? अगर चीजें दो से ज्यादा हो तो क्या यूज करते हैं? एडजेक्टिव में पढ़ाया तो है, इधर का इस्तेमाल करते हैं दो के लिए, दो से ज्यादा हो जाए तो एनीवन। नीदर का इस्तेमाल करते हैं दो के लिए, दो से ज्यादा हो जाए तो नन। ठीक है, एग्जाम्पल देखो जी, either of the two pens is yours. दो पेन में से एक पेन की बात हुई, लेकिन दोनों पेन में से क्या तुम्हारा एक है? You can take either, you can take either का मतलब दो में से कोई भी एक तुम ले सकते हो।
नेक्स्ट क्या है दोस्तों? नीदर का मतलब होता है दो में से कोई नहीं। नीदर का मतलब क्या होता है? दो में से। ये भी किस, ये किसके लिए यूज नहीं होता? दो से ज्यादा के लिए यूज, दो से ज्यादा के लिए क्या यूज करते हैं? नन यूज करते हैं। दो से ज्यादा के लिए क्या यूज करेंगे? नीदर कैसा प्रोनाउन है? नीदर के साथ वर्ब कौन सी आएगी? Singular. Neither of the two boys is my friend, यानी दोनों में से कोई भी मेरा दोस्त नहीं है। There were two choices but neither was of any use to me. दो ऑप्शन थे पर दोनों ही मेरे काम के नहीं थे, इसलिए पर क्या लगाया वहां पे? नीदर लगाया। बात समझ में आ गई दोस्तों? ये पॉइंट भी मैं आपको एडजेक्टिव में पढ़ा चुका हूं कि बोथ का इस्तेमाल कभी नेगेटिव सेंटेंस में नहीं करते। बोथ का इस्तेमाल कभी भी नेगेटिव सेंटेंस में नहीं करते। अगर ऐसा आ जाए तो बोथ की जगह क्या लिख दो? नीदर लिख दो। एग्जाम्पल देखो, both of them are not mine, both of them are not mine. वाक्य नेगेटिव है, नेगेटिव में बोथ आ सकता है क्या? नहीं आ सकता। तो बोथ की जगह क्या लगाओ? Neither of them is mine. बोलिए जी दोस्तों, कोई डाउट है क्या? नेक्स्ट पॉइंट, अगला क्या है? रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। अगला क्या है दोस्तों? Reflexive pronoun. रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का मतलब क्या? मान लो मैं सब्जेक्ट हूं या मैं डूअर हूं, डूअर मतलब करता। अगर मैं कोई काम करूं और वो रिफ्लेक्ट होके उसका असर वापस मेरे ऊपर आए, जैसे मैं बोलूं I will shoot myself, I will shoot myself, यानी शूट कर कौन रहा है? मैं। उसका असर किस पे आएगा घूम के? इसलिए मैंने क्या यूज किया? माई सेल्फ। यानी रिफ्लेक्सिव का मतलब है रिफ्लेक्शन लग के वापस मेरे ऊपर असर आए। Pronoun that are used to refer back to the subject, यानी वापस वो किसको दर्शा रहा है? सब्जेक्ट को ही दर्शा रहा है। Those pronoun which have self और selves attached to them are called reflexive pronoun. ऐसे प्रोनाउन जिसके अंत में या तो सेल्फ मिले या सेल्व्स मिले, वो कौन से होते हैं? रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। दोस्तों जो सेल्फ आता है वो आता है सिंगुलर के अंत में, वो किसके अंत में आता है? और जो सेल्व्स होता है वो किसके अंत में आता है? वो आता है प्लूरल के लिए। बात समझ में आ गई? सेल्फ आता है सिंगुलर के लिए और सेल्व्स आता है प्लूरल के लिए। ये देख लो, ये रहा। इन प्रोनाउन का प्रयोग खुद या स्वयं का भाव देने के लिए किया जाता है, यानी खुद का भाव देने के लिए किया जाता है। जैसे मैंने बोला I will shoot myself, इसका मतलब मैं खुद को गोली मार लूंगा, यानी खुद का और स्वयं का भाव दे रहा है। ये रहे जी दोस्तों आपके रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, देख लो। आई क्या है? सिंगुलर, तो क्या लगाया? My self. You क्या होता है? सिंगुलर भी और प्लूरल भी, योर सेल्फ, योर सेल्फ। ही का हिमसेल्फ, शी का हर सेल्फ, दे का देमसेल्व्स, इट का इटसेल्फ और वन का वन सेल्फ। बात समझ में आ गई? वन क्या होता है? सिंगुलर, इसलिए क्या लगा दिया? वन सेल्फ लगा दिया।
ये वही बात जो मैंने आपको अभी बताई थी कि रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब किसी काम का परिणाम कहां पर पड़े, वापस डूअर पे पड़े। बात समझ में आ गई? एग्जाम्पल देख लो जी, ही इज कर्सिंग हिमसेल्फ, वो खुद को ही कर्स कर रहा है। I have made my self, मैंने खुद को ही समझा दिया। Are you enjoying yourself, तुम खुद ही एंजॉय कर रहे हो। क्लियर है यहां तक बात? चलिए जी, अब आपने एक चीज नोटिस करी यहाँ पे, अगर ही है तो हिमसेल्फ आया, अगर आई है तो माई सेल्फ आया, अगर यू है तो your self आया। यानी ये जिस सब्जेक्ट के लिए आए हैं ना उसके अनुसार ही लगाना, ही के लिए हर सेल्फ नहीं लगा सकते। बात समझ में आ गई? नेक्स्ट है दोस्तों इंफेटिक। इंफेटिक का मतलब क्या है? किसी चीज पे जोर देना। इंफेटिक का मतलब क्या है? किसी चीज पे जोर देना। इंफेटिक प्रोनाउन कहां से निकले हैं दोस्तों? रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन से ही निकले हैं। अभी जो अपन पढ़ा ना, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन ही क्या है? इंफेटिक है। These pronoun are used to emphasize a noun और प्रोनाउन, यानी किसी नाउन या प्रोनाउन पे अगर बल देना हो, किसी बात पे जोर देना हो, तो हम इंफेटिक का यूज करेंगे। एग्जाम्पल देखो, ही हैज डन इट, इसका मतलब क्या? अगर मैं हिमसेल्फ उड़ा दूं, ही हैज डन इट, उसने ये काम कर दिया, ठीक है। He himself has done it, मतलब उसने खुद ही, थोड़ा सा उस पर क्या दे रहा है? दबाव दे रहा है। I myself am responsible for this, मैं ही। He was at home itself, घर पर ही। अगर मैं बोलता ही वाज एट होम मतलब वो घर पर है। अगर मैं बोल रहा हूं he was at home itself मतलब वो घर पर ही है। क्लियर है यहां तक बात? नेक्स्ट है दोस्तों इंटेरोगेटिव प्रोनाउन। इंटेरोगेटिव प्रोनाउन का इस्तेमाल हम लोग किस लिए करते हैं? प्रश्न करने के लिए, क्वेश्चन पूछने के लिए। इंटेरोगेटिव प्रोनाउन का किस लिए करते हैं हम इस्तेमाल? प्रश्न करने के लिए या फिर क्वेश्चंस पूछने के लिए। इसको याद रखने का तरीका क्या है? डब्ल्यू फाइव। इसको याद रखने का तरीका क्या है? W five. Who, whom, whose, which, what. Who का बना हुम, हु से ही क्या बना गया? हुज, यानी who, whom, whose, which, what. कितने हो गए टोटल? डब्ल्यू फाइव। जैसे who does not know Gandhi, whose book is this, what brings you here, which of them has helped you. ये सारे क्या हैं दोस्तों आपके रिफ्लेक्ट, ये अपने इंटेरोगेटिव प्रोनाउन है। नेक्स्ट क्या है दोस्तों? Relative pronoun. देखो एक तो आपके लिए ना पर्सनल प्रोनाउन बहुत इंपॉर्टेंट है जहां से क्वेश्चन बनते हैं, एक आपके लिए ना ये इंटेरोगेटिव इंपॉर्टेंट है और एक ये रिलेटिव प्रोनाउन इंपॉर्टेंट है। रिलेटिव प्रोनाउन तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पर्सनल प्रोनाउन और रिलेटिव प्रोनाउन। अगर मैं दस प्रकार के प्रोनाउन में से बात करूं तो दो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक पर्सनल और एक ये रिलेटिव।
Those pronoun which are used for the noun or pronoun coming before them are called relative pronoun. देखो दोस्तों, कोई नाउन है, कोई प्रोनाउन है, और इसके बाद में आप यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन लगाते हैं, जैसे हु लगा दिया मैंने। तो ऐसे प्रोनाउन जो अपने से जस्ट पहले आए नाउन प्रोनाउन के लिए आते हैं उनको क्या बोलते हैं? रिलेटिव प्रोनाउन, यानी उनके साथ में रिलेशन बना रहा है। और इनको पता है क्या बोलते हैं? एंटीसीडेंट। ये मैं आपको पढ़ाऊंगा बाद में, एंटीसीडेंट क्या होता है। यानी जो प्रोनाउन अपने से तुरंत पहले आए नाउन या प्रोनाउन के बारे में बताते हैं वो क्या होते हैं? रिलेटिव प्रोनाउन। और जो ये पहले नाउन प्रोनाउन आए हैं ना, इनको क्या बोलते हैं? एंटीसीडेंट। क्या बोलते हैं? ये नॉलेज के लिए याद रख सकते हो, वरना इसका एग्जाम में तो यूज है नहीं, आपको पता होना चाहिए रिलेटिव प्रोनाउन होता क्या है। बात समझ में आ गई? तो दोबारा पढ़ दो, those pronoun which are used for the noun और प्रोनाउन कमिंग बिफोर देम, यानी ये सारे क्या हैं आपके रिलेटिव प्रोनाउन है। ये किसके लिए आते हैं? इनसे पहले जो नाउन या प्रोनाउन आया है उसके लिए। इसमें और उसमें क्या फर्क है? इंटेरोगेटिव की ट्रिक क्या थी? डब्ल्यू फाइव, डब्ल्यू फाइव। इसकी ट्रिक क्या है? W for bat, W for एक डब्ल्यू उड़ गया, कौन सा उड़ गया? वट उड़ गया। और बैट का मतलब क्या है? But as that, but as that. W for what उड़ा के बैट आ गया, वट बैट, राइमिंग कर रहा है ना, वट उड़ा दो बैट लगा दो, बैट का मतलब बट एज दैट, ठीक है। नहीं जी, चलो जी, अब देखो इसके एग्जांपल्स करते हैं हम लोग। This is the boy who helped me. अब ये हु किसके बारे में बता रहा है? अपने से पहले आए नाउन के बारे में ना, इसलिए क्या हो गया ये relative pronoun. Can you give me the book that you bought yesterday? That किसके बारे में बोल रहा है? यानी जो दैट के आगे वाली बात हो रही है, दैट बता रहा है कि भाई इस किताब की बात हो रही है। बात समझ में आई? द हाउस, कौन सा house? The house which you want to buy is not well furnished. The man whose friends, किसके फ्रेंड्स? इस व्यक्ति के। समझ में आ गया आपको रिलेटिव प्रोनाउन क्या होता है? जो अपने से पहले आए नाउन या प्रोनाउन की बात करता है। लो जी दोस्तों, ये काफी इंपॉर्टेंट बातें हैं। पहली बात क्या लिख रखी है? जो हु और हुम होता है वो किसके लिए यूज करते हैं हम लोग? व्यक्ति के लिए या पालतू जानवर के लिए। ये है ना, जनरली हम डेली लाइफ में जब बोलते हैं तो गलत बोल देते हैं, तो यहां से सीख लेना, हु और हुम का इस्तेमाल या तो हम करते हैं व्यक्ति के लिए या फिर हम करेंगे पालतू जानवर के लिए।
हु का इस्तेमाल सब्जेक्ट के लिए करते हैं। हु का मतलब क्या होता है? कौन या फिर किसने, कौन या फिर किसने, ये मैं आपको वॉइस में भी पढ़ा चुका हूं बात। और हुम का मतलब ऑब्जेक्ट, किसको या फिर किसे। बात समझ में आ गई? हु का इस्तेमाल करेंगे सब्जेक्ट के लिए, कौन या फिर किसने। हुम का इस्तेमाल करेंगे ऑब्जेक्ट के लिए, किसे या फिर किसको। इन सम सेंटेंस, ये बात ध्यान से समझना, कुछ वाक्यों के अंदर who is also used as object, ये एडवांस लेवल के क्वेश्चन में आता है, सिंपल क्वेश्चन में यहां तक आएगा कि कई कई वाक्यों में हु का इस्तेमाल ऑब्जेक्ट के लिए भी कर सकते हैं। ऐसा कब होगा? This happens when the verb is related to relative pronoun through a preposition. यानी जब वर्ब के बाद में कोई प्रेपोजिशन आ जाए तो वहां पे ऑब्जेक्ट के तौर पे हु आएगा। समझो एग्जांपल में, पहले सिंपल वाला एग्जांपल देखो फिर समझाता हूं कैसे। This is the man who came yesterday. अब यहां पे दोस्तों हु क्यों आया? क्योंकि इसी औरत की तो बात हो रही है कि यही वो औरत है। वाक्य में जिसकी बात होती है वो क्या होता है? सब्जेक्ट। और सब्जेक्ट के लिए क्या लगाते हैं? Who. This is the boy whom I saw plucking mangoes. अब यहां पे देखा किसने? यही वो लड़का है जिसको मैंने देखा। भाई बात मेरी हो रही है, मैंने उसको देखा तो सब्जेक्ट तो मैं हुआ, लड़का क्या हुआ? ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट के लिए क्या लगा दिया? हु। बात समझ में आ गई आपको? अब ये ध्यान से ये वाला एग्जाम्पल समझो। The doctor whom you were talking, अगर ये टू उड़ा दूं तो ठीक है, अगर टू उड़ा दूं तो ठीक है, लेकिन अगर यहां पे टू लगा रखा है, अगर आ गया ना वर्ब के बाद में टू, टू क्या है? प्रेपोजिशन। इसलिए दोस्तों यहां पे हुम की जगह क्या आएगा? हु आएगा। यानी अब यहाँ पे हु ऑब्जेक्ट है, लेकिन हु क्यों आया? क्योंकि वर्ब के बाद में प्रेपोजिशन लगा हुआ है। वर्ब के बाद में आए टू का संबंध रिलेटिव प्रोनाउन से है, इसलिए हुम के स्थान पर हु का प्रयोग होना चाहिए। यानी हु का इस्तेमाल सब्जेक्ट के लिए, हुम का इस्तेमाल ऑब्जेक्ट के लिए। अगर वर्ब के बाद में टू आ जाए तो हुम के स्थान पर हु लगा दो। बोलो कोई डाउट है? बात समझ में आ गई आपको? चलिए, विच का इस्तेमाल किसके लिए करते हैं दोस्तों? जो हु और हुम को किया तो उनको छोड़ दो, व्यक्ति को छोड़ दो और पालतू जानवर को छोड़ दो, बाकी सारे चाहे लिविंग है चाहे नॉन लिविंग है। यानी विच का इस्तेमाल व्यक्ति और पालतू जानवर को छोड़ के सभी के लिए होता है। बात समझ में आ गई? Which is used for all other living and non living things. Which क्या होता है दोस्तों? सब्जेक्ट का भी कार्य करता है और ऑब्जेक्ट का भी। अब जैसे देखो हाउस है, हाउस के लिए क्या आएगा? Which. This is the animal which is known as the king of forest. मतलब पालतू की तो बात नहीं हो रही ना, क्या आएगा? विच।
वहां पे विच क्या है? ऑब्जेक्ट है, यहाँ पे सब्जेक्ट है। दैट, दैट का इस्तेमाल हर एक व्यक्ति के लिए, हर एक नाउन के लिए, हर एक प्रोनाउन के लिए कर सकते हैं। That is use for every noun और एवरी प्रोनाउन, यानी दैट का इस्तेमाल हु, हुम, विच, इन तीनों को जगह कर सकते हैं। यानी जिन जिन वाक्य में हु आ सकता है, हुम आ सकता है, विच आ सकता है, उन सभी वाक्यों में दैट भी आ सकता है, क्योंकि वो हर प्रकार के नाउन के लिए आता है। बात समझ में आ गई आपको? दिस इज द बॉय, अब हुम है ना, तो हुम की जगह क्या लगा सकते हैं आप? दैट भी। This is the bike, which है ना, तो बाइक की जगह, विच की जगह क्या लगा सकते हैं? दैट भी। I know the girl, who की जगह पर क्या लगा सकते हैं? दैट भी। बात समझ में आ गई? बोलो यार, कोई डाउट है? आप में से मेरे को एक बात बता सकता है कोई? दिस इज द बॉय के बाद में तो हुम आया, और आई नो द गर्ल के बाद में हु क्यों आया, जबकि है तो दोनों ऑब्जेक्ट ही। अरे यार अभी पढ़ाया, जब भी वर्ब के बाद में प्रेपोजिशन आ जाए तो हु आएगा। क्या यार अभी करवाया फिर भी भूल गए तुम लोग। ये बहुत आसान है यार, इसमें कुछ है ही नहीं। हाँ, रेसिप्रोकल प्रोनाउन, रेसिप्रोकल प्रोनाउन का क्या काम होता है? ये दो और दो से ज्यादा व्यक्ति या वस्तु के लिए आ सकता है, जब वो कोई काम करे एक दूसरे के लिए। बात समझ में आ गई? रेसिप्रोकल का सिंपल सा मतलब क्या होता है? एक दूसरे के लिए। These are used when two or more people or thing perform action on each other, वो एक दूसरे पे काम कर रहे हैं। रेसिप्रोकल प्रोनाउन कौन सा कौन सा होता है? ईच अदर और वन अनदर। इनका मतलब क्या होता है? एक दूसरे के लिए। ईच अदर का इस्तेमाल कब करते हैं? जब चीजें कितनी होती हैं? दो व्यक्ति हैं, दो वस्तु है। अगर वो दो से ज्यादा हो जाए तो क्या यूज करेंगे? One another. ईच अदर का इस्तेमाल करेंगे दो के लिए और वन अनदर का इस्तेमाल करेंगे दो से ज्यादा के लिए। एरर में कई बार पता है क्या आता है? वन अदर आ जाता है, वन अदर नहीं होता, वन अनदर। ठीक है, एग्जाम्पल पढ़िए दोस्तों फटाफट। आई हैव टू सिस्टर्स, दो बहनों की बात हो रही है तो क्या आएगा? Each other. All the boys, सभी लड़कों की बात हो रही है, सभी लड़कियों की बात हो रही है तो क्या आएगा? वन अनदर। ठीक है जी। उसके बाद में है दोस्तों इनडेफिनेट प्रोनाउन। इनडेफिनेट किसके जाने लगा? इनडेफिनेट प्रोनाउन। इनडेफिनेट का मतलब क्या है?
जो नॉन स्पेसिफिक है, अनिश्चित। आर्टिकल में पढ़ाया था ना शब्द का मतलब अनिश्चित, यानी जब आप किसी नॉन स्पेसिफिक या अननोन व्यक्ति या वस्तु की बात करो, यानी कि खास की बात नहीं कर रहे, कोई भी हो सकता है वो, तो वहां पे क्या आएगा? इनडेफिनेट प्रोनाउन। और ये सारे क्या हैं दोस्तों? इनडेफिनेट। बड़े आसान है ये, देखो आपको बहुत सारे लग रहे हैं पर बड़े आसान है। देखो कैसे हैं, क्या मैंने आपको बारह शब्द पढ़ाए हैं? Everybody, somebody, nobody, anybody, everyone, someone, no one, everything, everything, something, nothing, anything, ये तो सारे वो हो गए। अरे बोलो यार, ये सारे वो हो गए। और देखो इधर क्या है, एक हो गया ऑल, और एक हो गया सम, एक हो गया फ्यू, एक हो गया लिटल, एक हो गया many, most, none, several, one. One से समवन याद रख लो। अब देखो यहाँ पे जब मैंने याद किया ना अपने, ये गलती मैंने करी थी एक बार, मैंने ऐसे याद कर लिया जैसे मैं आपको करवा रहा हूं, तो मैंने सोचा मैनी आ गया तो मच भी तो होगा ही, इसलिए मैंने स्पेशली काटा है यहाँ पे, मच प्रोनाउन नहीं है। बात समझ में आ गई? ऑल का सम और several, few, little, many, most, none और बाकी सारे। एक दो बार पढ़ोगे याद हो जाएगा। चलो जी, Many of us are not happy with you, none can help you, nothing succeeded like success, everything on earth is not meant for us. ये सारे क्या हैं आपके? इनडेफिनेट प्रोनाउन। और दोस्तों लास्ट कौन सा है? Exclamatory pronoun. Exclamatory pronoun. Exclamatory का मतलब क्या है? जो आपकी सडन फीलिंग को दिखाता है, जो आपके रिएक्शंस को दिखाता है। जैसे what he is no more, क्या वह, वह मर गया मतलब वह जीवित नहीं है, ये आपको क्या दिखा रहा है? सडन एक्सप्रेशन को दिखा रहा है, आपकी सडन फीलिंग्स को दिखा रहा है। ठीक है जी दोस्तों, आइए जी अब देखते हैं कि एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आते हैं। आओ जी दो तीन पॉइंट कर लेते हैं। क्या हो गया? चलो फिर आज के लिए इतना काफी है, बाकी कल करेंगे। Bye, take care, have a great time, enjoy your day.